नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम ये फोटो में देख रहे हैं उस तरह से जो balgam है वो आपके गले में फंस गया है, मतलब कि वो जो balgam है वो आसानी से निकल नहीं रहा है, वहां पे चिपक गया है। तो ये जो आप पिक है उसमें मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए कि जो गले का जो अंदर का भाग होता है वहां पे इस तरह से ये जो balgam है वो अंदर की ओर चिपक गया है और वहां पे फंस गया है। तो ये जो balgam है वो निकल नहीं रहा है और बार बार जो है वो आपको balgam आता है और आपके शरीर में काफी ज्यादा जो है वो balgam बन रहा है। फिर हम देखें तो जो नाक होती है, नाक में से भी balgam आने लगता है कि जिसको हम बहती हुई नाक कहते हैं, या फिर जो balgam का जो भाग होता है, जो फ्लेम का भाग होता है वो नाक से बाहर आने लगता है। यहाँ पे जो हम वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से कि जिसको बहती या भरी हुई हम नाक कहते हैं। फिर आपको गला जो है वो बार बार साफ करना पड़ता है, काफी बार आपको खांसी आती है और जिसके कारण बोलने में दिक्कत आती है। कुछ रूटीन काम कर रहे हैं तो उसमें भी आपको मन नहीं लगता वो काम करने में। फिर नाक जो है वो बहती हुई या भरी हुई हो जाती है, गीली खांसी आती है कि जिसको हम वेट कफ कहते हैं, और छाती में काफी ज्यादा कफ जमा हो जाता है कि जिसको हम कहते हैं कि आपके छाती में या फिर आपके फेफड़ों में balgam जमा हो गया है। और आठवां सिम्टम हम देखिए तो छाती में कफ जमा हो जाना। तो ये जो सभी सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि आपको balgam की समस्या हो सकती है कि जिसको हम मेडिकल टर्म में वेट कफ कहते हैं। तो उसके बारे में सीखते हैं आज के वीडियो लेक्चर में और जानते हैं कि balgam का हम इलाज कैसे कर सकते हैं। तो ये जो अलग अलग चैप्टर्स है उसकी हम आज के वीडियो लेक्चर के अंदर स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं बेसिक से। तो balgam क्या है कि balgam यानी कि ऐसी खांसी कि जो थूक पैदा करती है या फिर जो फ्लेम होता है उसको पैदा करती है, मतलब कि जिसको हम गीली खांसी कहती है कि ये जो कफिंग होता है उसके दौरान फ्लेम आता है। और होता यह है कि नॉर्मली तो हम कई बार हम कफिंग करते हैं, पर अब जब ये खांसी लंबे समय तक चलती है तो उसको हम वेट कफ की समस्या कह सकते हैं, balgam की समस्या जो है वो कह सकते हैं। तो एक रिफ्लेक्सेशन है हमारी बॉडी का कि हम जो गला साफ करने के लिए हम जो है वो कफिंग करते हैं कि जैसे हमारे गले में कुछ भी चीज़ मान लो कि फंसी हुई है तो वो आ, हमारी खांसी के थ्रू हमारे शरीर में से बाहर निकल जाती है। पर ये होता ही है कि जब हमारी छाती के अंदर काफ़ी ज़्यादा कफ जमा हो जाता है, balgam जमा हो जाता है, तो आपको क्या करना पड़ता है, काफ़ी बार कफिंग करना पड़ता है। और वो जो कफ ऐसा होता है कि वहाँ पे मान लो कि चिपक गया है, निकल नहीं रहा है और आपको बहुत बार जो है वो खांसी करनी पड़ती है। फिर जब आप नींद से जागते हैं या फिर आप बात करते हैं तो उसके जो सिम्टम्स है वो काफ़ी ज़्यादा बदतर हो जाते हैं। मतलब कि आपको किसी से बात करना है या फिर आप सोए हुए हो, सोकर उठ जाते हैं तो काफ़ी आप अनकंफर्टेबल फील करते हैं। या फिर किसी पे किसी के साथ फ़ोन पर आप बात कर रहे हैं तो भी आप सही से बात नहीं कर पाते, बार बार आपको जो है वो खांसी आती रहती है।
तो जो balgam है उसका हम इलाज कैसे कर सकते हैं, किस तरह से हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो वो जानते हैं। तो सिम्टम्स वही रहेंगे कि जो हमने आगे डिस्कस किए, जैसे कि नाक जो है वो आपकी बहती हुई या फिर भरी हुई हो सकती है, बार बार आपको गला साफ करना पड़ सकता है, खांसी में जो है वो खून आ सकता है, फिर गले में खराश जैसा फील करते हैं कि जिसको हम सोरनेस कहते हैं थ्रोट के अंदर। फिर कई बार क्या होता है कि जो गला है वो बैठ जाता है, आवाज़ बैठ जाई है जिसको हम कहते हैं, या फिर गला बैठ गया है, स्वर बैठ गया कि जिसको हॉर्सनेस भी कहा जाता है मेडिकल टर्म्स के अंदर। फिर कई बार ये कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो ब्रीथिंग करने में डिफिकल्टी होती है, घरघराहट और सांस की तकलीफ रहती है। मतलब कि जो छाती में हम देखें कि मान लो कि आप स्टेथोस्कोप से भी चेक कर रहे हैं तो घरघराहट की आवाज़ जो है वो सुनाई देती है, स्पेशली चेस्ट के रीजन में से। फिर मुंह में खट्टा स्वाद आप महसूस करते हैं कि जब ये प्रॉब्लम होती है तो। तो यहाँ पे वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी न्यू बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, उसको आप जरूर से ऑर्डर कर सकते हैं। ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो जैसे आज हम यहाँ पे balgam के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे बहुत सारे बीमारियों के बारे में ये बुक के अंदर दिया गया है, वो भी कलरफुल डायग्राम्स के साथ। और सभी बीमारी की हम डिटेल स्टडी करते हैं कि जैसे हम वीडियो में भी पूरा डिटेल में सीखते हैं, ऐसे ही ये बुक के अंदर भी आप डिटेल में सीख पाओगे। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए जो बाजू में जो नंबर दिया है वो नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तब टॉपिक पे वापस आते हैं। तो रीजन समझते हैं हम जो balgam का जो प्रॉब्लम है, तो ये कई बार वायरल इन्फेक्शन के कारण भी होता है कि कोई वायरस के कारण आपको इन्फेक्शन हुआ है तो उसमें भी आपके छाती के अंदर balgam बन सकती है। फिर वायरल इन्फेक्शन में भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर जो सामान्य सर्दी जुकाम का जो प्रॉब्लम होता है उसमें भी ये एक सिम्टम बन जाता है balgam. फिर जो गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज हम कहते हैं जीईआरडी, तो वो पेशेंट को भी कई बार balgam का सामना करना पड़ता है। फिर जो अस्थमा के पेशेंट है उनको भी balgam हो सकता है, अस्थमा है या फिर सीओपीडी के जो पेशेंट होते हैं, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, तो उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकता है कि जिसको स्पेशली लंग्स रिलेटेड हम बीमारियां कहते हैं। न्यूमोनिया में भी ये एक सिम्टम बनता है balgam. फिर जो ब्रोंकाइटिस होता है, ब्रोंकाइटिस में भी balgam प्रोड्यूस हो सकती है, और फेफड़ों में कोई इंजरी हुई है, एब्सेसिस हुए हैं, लंग्स डैमेज हुए हैं, तो भी balgam जो है वो वहाँ पे जमा हो सकता है। फिर किसी को स्मोकिंग की हैबिट है तो उनको भी ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। फिर एलर्जिक रिएक्शन हुई है, आपको किसी भी तरह की एलर्जी हुई है तो भी balgam का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर जब वातावरण में बदलाव होता है, यानी कि एटमॉस्फेयर में कोई चेंज होता है, जैसे कि सर्दी में से गर्मी आती है, गर्मी में से मौसम और जो मानसून हम कहते हैं बारिश की सीजन आती है या फिर बारिश के सीजन के बाद वापस सर्दियों की सीजन आती है, तो जैसे ही वेदर चेंज होता है तो भी कुछ लोगों को शरीर में उनके बलगम होने लगता है, या फिर ठंड के सीजन में भी कुछ लोगों को ज़्यादा बलगम बनती है, या फिर जो बारिश का मौसम है वहाँ पे भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। सीओपीडी में ये एक सिम्टम बनता है। तो अब बात करते हैं कि उसका डायग्नोसिस हम कैसे कर सकते हैं, कैसे हम ये प्रॉब्लम का सही तरीके से निदान कर सकते हैं। तो रीजन कैसे पता लगा है, तो सबसे पहले जरूरी है कि पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक करना कि पास्ट में उनको कौन सी बीमारी हुई थी, कौन सी दवाइयाँ यूज़ की है, या फिर वो कौन से माहौल में रह रहे हैं, तो वो सब अच्छे से पेशेंट काउंसलिंग के दौरान पता चलता है। मतलब कि पेशेंट के साथ बातचीत करना जरूरी है। फिर फिजिकल एग्जामिनेशन कि आप स्टेथोस्कोप लगा के चेस्ट एरिया में अच्छे से चेक कर सकते हैं कि जो मैंने आगे एक बात की कि घरघराहट की जो आवाज़ है वो सुनाई देती है, तो वो चेक करना जरूरी है। फिर साइन एंड सिम्टम्स के बेसिस पे एक डायग्नोसिस हो सकता है कि कौन से साइन है, कौन से सिम्टम्स है पेशेंट के। फिर एक यहाँ पे एक टेस्ट है, ब्रोंकोस्कोपी भी किया जाता है कि अगर बहुत सारे तरीके यूज कर लिए फिर भी पता नहीं चल रहा है कि बलगम क्यों बन रहा है, तो जैसे एंडोस्कोपी होती है, कॉलोनोस्कोपी होती है, वैसे ही ब्रोंकोस्कोपी होती है कि जिससे ब्रोंकियल ट्यूब जो होती है, जो आपकी विंड पाइप है, उसको चेक किया जाता है कि जिसके इमेजेस आपको मिल जाते हैं, उसका वीडियो भी मिल जाता है और एग्जैक्ट पता चलता है कि कौन से एरिया में ये प्रॉब्लम हुई है। बायोप्सी भी यहाँ पे की जा सकती है और चेस्ट एक्सरे से भी पता चल सकता है कि बलगम कितनी मात्रा में बना है और कहाँ पे सबसे ज़्यादा ये बलगम जमा हुआ है। फिर इकोकार्डियोग्राम भी किया जाता है पेशेंट का कि जिससे भी रीज़न पता चलता है। फिर जो स्पुटम होता है उसका एनालिसिस किया जाता है कि जो सलाइवा है वो थीन और वाटरी होती है और बलगम कैसा होता है, एक थीक होता है और स्टिकी होता है, थोड़ा सा चिपचिपा होता है। तो फिर से मैं आपको रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जैसे हम यहाँ पे अभी बलगम को डिटेल में सीख रहे हैं, ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है तो आप ये जो हमारी बुक है उसको ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। बुक को परचेस करने के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ट्रीटमेंट के बारे में समझ लेते हैं। तो ट्रीटमेंट में क्या-क्या ऑप्शन है हमारे पास। तो यहाँ पे जो अलग-अलग दवाइयाँ हैं, हर्बल दवाइयाँ, होम्योपैथिक, एंटीटसिव्स यानी कि जो कफ कम करने वाली दवाइयाँ, म्यूकोलाइटिक्स यानी कि बलगम को पतला करके शरीर में से बाहर निकालेगी, एक्सपेक्टोरेंट, ब्रोंकोडायलेटर्स मतलब कि ऐसी दवाइयाँ कि जो आपकी ब्रोंकियल ट्यूब जो नैरो हो जाती है, सिकुड़ जाती है, उसको चौड़ा करके आपका बलगम की निकालती है और ब्रीथिंग करने में भी जिससे आसानी रहती है। तो यहाँ पे जो नई दवाइयाँ हैं उसको हम सबसे पहले फोकस करते हैं। तो ट्रीटमेंट में पहला ऑप्शन बनता है कि सिप्ला का कॉप्सिल करके जो नेचुरल सिरप आता है वो प्रिस्क्राइब किया जा सकता है, जिसका डोज रहता है पाँच एम एल जितना दिन में दो या तीन बार। कॉप्सिल वेट कफ का सिरप भी आता है हंड्रेड एम एल के अंदर, ये भी प्रिस्क्राइब की जा सकती है। अगर उससे भी ठीक नहीं तो तीसरा ऑप्शन है एलन का वसाक ऑफ करके जो एक प्रोडक्ट है कि जो भी पेशेंट पाँच एम एल दिन में दो या तीन बार यूज कर सकता है।
कॉफलेट करके जो प्रोडक्ट आती है हिमालय की, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है यहाँ पे balgam को निकालने के लिए। फिर हिमालय का वसा का सिरप आता है कि जिसके अंदर वसा का रहता है कि जिसका डोज रहता है पाँच एम एल दिन में दो या तीन बार। फिर यहाँ पे आप देखो तो चरक की एक काफ़ी अच्छी प्रोडक्ट आती है कोफल करके। तो चरक फार्मा का जो कोफल कफ सिरप है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर जो डेरी फाइलिन के जो टैबलेट्स होती है वो दिन में एक ही बार ली जाती है, because ये आप देख रहे हैं कि प्रोलॉन्ग रिलीज के टैबलेट है, ओडी लिखा है वहाँ पे, मतलब कि दिन में एक ही बार उसको लेनी रहती है जिसके अंदर इटोफाइलिन और थियोफाइलिन रहता है। फिर ए बी फाइलिन एस आर करके जो टैबलेट है वो भी यूज़ कीजिए, कि जिसका मेरा डिटेल वीडियो भी है कि जो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। फिर स्ट्रेप्सिल्स ले सकता है पेशेंट कि अगर उसको balgam है तो एक या दो लोजेंजेस दिन में दो या तीन बार आप खा सकते हैं, जिसके अंदर जो दवाई रहती है वो रहती है खासकर एम्ब्रोक्सॉल हाइड्रोक्लोराइड। दसवां ऑप्शन हम देखें तो मॉन्टेक एलसी, मॉन्टेलुकास्ट और लिवोसेट्रिजिन का जो कॉम्बिनेशन है वो दिन में एक या दो बार टैबलेट लेनी रहती है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो टस Q D X D T करके जो टैबलेट है कि जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोर्फान रहता है, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट है, फिनाइलेफ्रिन है और उसके ये डिस्पर्सिबल टैबलेट है, मतलब कि डी टी टैबलेट है वो आपको निगल नहीं जाना है, आपको एक ग्लास पानी लेना है या फिर ग्लास में पहले ये टैबलेट डाल दो और उसमें पानी डालो और अच्छे से उसको मिक्स करोगे, जैसे ये जो टैबलेट है वो पानी के अंदर घुल जाएगी और वो पानी आपको जो है वो पीना है। तो अगर आपको मेरा ये वाला वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ये जो सर्कल है वहां पे क्लिक करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So good luck and all the best. और जो भी वैल्यूएबल सजेशन है वो मुझे आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। All the best.